अ,
अपना एक संक्षिप्त परिचय दीजिए।
जी, जी, मैं हूँ तो हिंदुस्तानी, लिखा हुआ मैंने हाफ इंडियन है, क्योंकि कई चीज़ें मुझे हिंदुस्तान की समझ में नहीं आती और मैं अपने आप को अ, कई चीज़ों में अ अ, क्या कह सकते हैं, अकेला पाता हूँ, तो मैंने खुद को हाफ इंडियन कह दिया है।
अच्छा, ओके,
हालाँकि मैं अ, फ़िलहाल भारत में रह नहीं रहा हूँ, मैं रहता अ, बाहर हूँ, भारत के बाहर रहता हूँ मैं।
ओके,
और यहाँ आके ये महसूस भी होता है कि हम जैसा रवीश कुमार कहते हैं, कभी आपने सुना हो कि हम अकेले ऐसे देश हैं जिसने बिना कोई पर्चा दिए अपने आप को विश्व गुरु कहला दिया, तो वही चीज़ मुझे बाहर आके नज़र आती है कि एक्चुअली में हम गुरु तो क्या, हम तो कुछ भी नहीं है।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
अ, खैर अ, मुझे ये देखिए, मैं आपकी स्ट्रीम सुनता हूँ, लेकिन क्या है आप भी समझते हैं काफ़ी लंबी हो जाती हैं, तो पूरे तो देख पाना संभव नहीं होता। उनके जो छोटे पार्ट्स होते हैं वो ज़रूर सुनने की कोशिश करता हूँ। लेकिन अ, मैं नहीं जानता हूँ आपकी Devdutt Pattanaik के बारे में क्या राय है, तो मेरा सवाल रखने के पहले मैं ज़रा ये जानना चाहूँगा, ये कोई क्रेडिबल सोर्स है आपकी नज़र में या नहीं है? क्योंकि सवाल उसी पर डिपेंड करेगा फिर।
जी, Devdutt Pattanaik जो है ना, वो उनका जो सोर्स है, जो सोर्स उठाते हैं पुराणों का और वेदों का है।
जी।
तो उनका जो सोर्स है ना, उनके सोर्स को हम लोग मानते हैं कि वो तकरीबन पिछले 1000 इयर्स के अंदर जो चीजें रची गई हैं, उसमें मिथ भी हैं, उसमें जो सोर्स बहुत सारे चीजें जानबूझकर कॉन्स्पिरेसी की गई है, वो सोर्स को वो उठाते हैं, वहां से वो पीछे जाते हैं 3000-4000 साल पहले, तो इसीलिए उनका सोर्स पूरी तरह से वैलिड नहीं हो पाता है।
जी। जी। ठीक है, तो अब हो ये रहा था कि मैंने अ, कहीं पे यूट्यूब पे आपसे कुछ समय पहले पढ़ा था कि बुद्ध के विचार अ, स्त्रियों यानी Buddha Buddha's thoughts on Females, कुछ इसके बारे में कुछ मैंने पढ़ा था। तो फिर मैंने अ, देखा था, पढ़ा नहीं था, देखा था। तो फिर फिर मैंने ज़रा सोचा कि इसको ज़रा यूट्यूब पे सर्च भी कर, गूगल पे सर्च भी करा जाए। तो फिर वहाँ पे जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली, वहाँ पे एक अ, मुझे नहीं पता मैं यहाँ पे आपको अ, वो वेबसाइट शेयर कर सकता हूँ कि तो बढ़िया, अगर आप चाहते हैं तो बढ़िया ये रहेगा आप उसको अपने अ, सिस्टम पे खोल लें। Quartz dot com, Q Z dot com एक वेबसाइट है और इसके ऊपर एक Devdutt Pattanaik का आर्टिकल है 2016 का, जिसमें वो कहते हैं कि there is a misogynist aspect of Buddhism that nobody talks about, यानी कि वो ये कहते हैं कि भाई बुद्धिज्म में भी महिलाओं को एक दो, नि-, निचले दर्जे पे रखा गया है और इस बारे में कोई बात नहीं करता। आ, मैं इस बारे में बात करना चाहता था कि Devdutt Pattanaik जो अपने इस आर्टिकल में लिख रहे हैं वो तो कई चीजें बता रहे हैं, वो, अ, अपनी विनय पिटक से कोट कर रहे हैं चीजों को, और वो, वो 4-5 एग्जाम्पल दे रहे हैं कि कहाँ की बुद्धिज्म में और खुद बुद्ध ने भी उ-, उनके संघ में कोई, अ, अ, कोई, कोई महिला थी ही नहीं। अब मुझे फर्क नहीं पड़ता इस चीज़ से, क्योंकि देखिए मैं तो एक नास्तिक हूँ, बुद्ध हो या ब-, राम हो या महावीर हो या कोई और हो, मेरी नज़र में तो सब, सब एक ही तरह के हैं, महान लोग हो सकते हैं लेकिन कोई भगवान इनमें से नहीं है। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे, Females इन बुद्धिज्म, अ, आपकी क्या राय है, आपके सोर्सेज या आपकी रिसर्च क्या कहती है, क्या, क्या, क्या ये सही है कि, अ, महिलाओं को, अ, अ, जैसे मैं अ, अगर आपको एक, अ, एक या दो इनमें से कोट करूं, वो ये कहते हैं DevduttPattanaik कि विनय पिटक में कहा गया है कि इट, ये अंग्रेजी में है ये, तो मैं, अ, मैं दर्शकों के लिए बता दूं, मैं इसको ट्रांसलेट कर दूंगा बाद में। It is better for you to have put your manhood in the mouth of a venomous snake or a pit of burning charcoal than a woman. अगली बार वो कहते हैं कि of all the scents that of all the scents that can enslave, none is more lethal than that of a woman. ये कहीं से भी अच्छी चीज नहीं है। ये कहा जा रहा है कि कोई भी चीज जो इंसान को गुलाम बना सकती है उसमें सबसे बुरी एक महिला है जो कि इंस-, जो कि, अ, अ, आदमी को, इंसान को नहीं, आदमी को अपना गुलाम बना सकती है। फिर वो कुछ टेक, कुछ वो स्टैटिस्टिक्स देते हैं, वो कहते हैं कि भाई, अ, अ, भिक्खु, अ, पुरुष मतलब भिक्षुओं के लिए ज्यादा के लिए कम कान-, कानून थे, अ, बनिस्बत, अ, भिक्खुनियों के लिए। अ, फिर ये था कि, अ, मॉन्क्स को ये कहा गया, भिक्षुओं को ये कहा गया कि वो, अ, अंदर सोएं घर के, घर के बाहर ना सोएं, क्योंकि कुछ ऐसा हो गया था कि कोई भिक्षु बाहर सोए थे और फिर, अ, अ, समझ रहे हैं कुछ, कुछ, कुछ हो गया था वहां पे, मैं वो कहना नहीं चाहता यहाँ। तो आप, आपकी इस मतलब इसको आगे ना खींचते हुए सबसे पहले बताएं आपकी इस बारे में क्या राय है, ये, ये, ये Females एंड बुद्धिज्म, इसके बारे में आप, आप क्या कहते हैं?
जी हाफ इंडियन, आपका काफ़ी अच्छा प्रश्न है और ये प्रश्न अक्सर हाँ जो भारत के ब्राह्मणिकल सिस्टम के जो लोग हैं जो बुद्ध मार्ग को डिफेम करना चाहते हैं वो अक्सर हाँ ये प्रश्न उठाते हैं। एक जगह नहीं है, ये DevduttPattanaik ही नहीं, जितने भी ब्राह्मणिकल सिस्टम के स्कॉलर हैं सबने ये प्रश्न हाईलाइट किए हैं।
जी।
और ये इसलिए हाईलाइट किए हैं ताकि इनके जो राम और कृष्ण पर जो अश्लीलता और जिस तरह से सीता का इन लोगों ने वर्जिनिटी चेक करने के लिए आग में जलने की बात कही, या फिर इनको जो है गर्भवती में जो जंगल में छोड़वा दिया, गर्भवती बीबी को जो ऋषियों के आश्रम में जाकर दो बच्चे जन्म दे रही है, तो ये सारी बातों को छुपाने के लिए इवन राम का भी जो जन्म हुआ, उनके पिताजी को बच्चा नहीं हो रहा था तो कुछ ऋषियों ने आए और यज्ञ हवन किया, खीर खिला के हुआ, फिर घोड़े के साथ कौशल्या को एक रात सुलाया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो चीजें इनके साथ जुड़ी हुई है ना, जो एक दाग जुड़ा हुआ है, इसी तरह से कृष्ण की जो बातें आती हैं, जैसे पुराण पढ़ लीजिए, कोई सा भी इनका पुराण पढ़ लीजिए, तो इनमें कृष्ण का जो वर्णन है कि किस तरह से ये रासलीला करते थे, देवताओं की जो स्त्रियां हैं वो मोहित हो जाती थी, अपने अपने पतियों को छोड़कर इनके साथ आकर अनेक रूप बना के इनके साथ सेक्स करने लगती थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो बहुत सारी चीजें इन पर जो थोपी गई है, इन चीजों को किसी तरह से ये चाहते हैं कि हम ये चीजें छुप जाएं और बुद्ध मार्ग इस पर सुपरियरिटी ना हासिल कर ले। जैसे Buddha को इस तरह से रिप्रेजेंट किया गया है कि आइडियल मैन थे, यहाँ तक कि अपनी बीवी और वाइफ से भी इनलाइटमेंट के बाद उन्होंने संबंध नहीं बनाए थे।
हम्म।
तो फीमेल के बारे में उनका जो पॉइंट था कि भाई जैसे बाबा होते हैं आजकल के जो रेप और इस तरह की घटनाएं आ जाती हैं बाबाओं की, जो ब्राह्मणिकल सिस्टम में देवदासियां रखने की प्रथा है, तो वो आरोप भी उन पर नहीं था।
हम्म, हम्म।
तो इनके पास ये पॉइंट बचता है कि अब किसी तरह बुद्ध को हम इस खाके में खींचे कि कहीं से भी महिला विरोधी इनको हम दिखा दें, तो ये इस तरह की पॉइंट लेकर आते हैं। लेकिन सच्चाई क्या है इसको जानना बहुत जरूरी है।
जी।
सच्चाई इससे कोसों उलट है। और इसके बारे में बाबा साहब ने तो बहुत कुछ लिखा है, लेकिन मैं बाबा साहब को न कोट करते हुए मैं अपना यहाँ पे व्यू और पॉइंट देना चाहूँगा जो मैंने ऑब्जर्व किया है, खुद पर्सनली ऑब्जर्व किया है।
हम्म, हम्म। हम्म।
इवन आप आर्कियोलॉजिकल एविडेंस आप उठाकर देखना शुरू कीजिए तो आप पाएंगे कि जो पुरुषों के स्तूप बनते थे, जब भी कोई बौद्ध मार्ग में जो फेमस पर्सनालिटी होता था तो उसके स्तूप बनाए जाते थे।
हम्म।
उसी तरह से महिलाओं के भी स्तूप बनाए गए हैं।
हम्म।
और आप सुजाता जो थी, जिसको कहा जाता है कि जिस, जिसने खीर खिलाई थी जब बुद्ध व्रत कर रहे थे, तो मतलब व्रत कहने का मतलब फास्टिंग पे थे, उनको उनने ये भी करके चेक करना चाहा कि इससे मुझे गॉड मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। तो जब अधमरी हालत में थे तो उसी लड़की ने जो थी उसी ने खाना वगैरह खिलाया था और ये ताना भी दिया था कि आप व्रत करके नहीं हो सकते। तो उस लड़की का स्तूप भी मिला है और उस पर बाकायदे लिखा हुआ है और बहुत बड़ा स्तूप है, वो गया में मिला हुआ है। इसके अलावा जो बौद्ध भिक्षुओं का संघ जो है उसके आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले हैं सेपरेट। जैसे नालंदा जो यूनिवर्सिटी है उसमें अलग-अलग रूम बने हुए हैं बौद्ध भिक्षुओं के पढ़ने के लिए, उसी तरह से महिलाओं के लिए भी अलग-अलग संघ मिले हुए हैं, महाविहार मिले हुए हैं जहाँ पे स्कॉलर्स रहती थी, बुद्धिस्ट स्कॉलर्स रहती थी। आप तारा देवी या फिर डाकिनी करके आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, ढेरों सारे आपको एविडेंस मिल जाएंगे जो ये दिखाएंगे कि बुद्ध मार्ग में महिलाओं को पढ़ने लिखने का, अलग सेपरेट रहने का, अपने महाविहार में रहने का, ये सारी चीजें मिलती हैं। एजुकेशनल हक था और इनमें कहीं एजुकेशन से नहीं रोका गया, बौद्ध मार्ग में कहीं एजुकेशन से नहीं रोका गया। अब होता क्या है कि एक तरफ हम क्लेम तो कर रहे हैं कि महिलाओं के बारे में बहुत बुरा भला लिखा गया है या ये लिखा गया है, दूसरी तरफ यही लोग ये भी बता रहे हैं कि जब इनकी माता या जो बौद्ध भिक्षुनियां इनके पास पहुंची, बुद्ध के पास, जो कि अपनी वाइफ को छोड़कर, अपने घर परिवार को छोड़कर जंगल में रहते थे, तो वहां पे जब वो जंगल में रह रहे हैं, वहां पे कुछ औरतें पहुंच रही हैं और कह रही हैं कि हमें संघ में शामिल कर लीजिए। अब जरा सोचिए, आज से 2600 साल पहले की सिचुएशन सोचिए, आज की डेट में क्या कोई भी फैमिली अपने घर की औरतों को अगर वो चले जाए बाबा के यहाँ रहने के लिए, किसी बाबा के यहाँ जो जंगल वगैरह में रहता हो, जिसके यहाँ कोई महिला नहीं रहती हो, वो सारे के सारे ब्रह्मचारी लोग ही रहते हों, वहां पे चली जाए तो समाज क्या कहेगा? इस सिचुएशन को समझने की कोशिश कीजिए। तो वहां पे बुद्ध का ये डिसीजन होता है कि मैं आप महिलाओं को नहीं ले सकता हूं, इनकार करते हैं वो।
और इसके बाद से उनके जो आनंद हैं, जो मैं ये हवाले दे रहा हूँ ये बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर के आधार पर, बाबा साहब ने भी इस चीज़ को कोट किया है, ये भी देखना होगा। तो वो आनंद उनसे कहते हैं कि लेकिन महिलाओं को अगर हमने इस बुनियाद पर हटा दिया कि लोग क्या कहेंगे या जो भी बातें हैं, तो फिर अलग कैसे होंगे बाकी के समुदायों से। तो ये डिसीजन बार-बार आता है एंड then फिर फाइनली बुद्ध जो है कुछ नियम तय करते हैं कि महिलाएं अगर बाहर रहती हैं अपने घर द्वार को छोड़कर, और हम लोग भी अपनी महिलाओं को छोड़कर यहाँ पे रह रहे हैं, तो जो मानव प्रवृत्ति है उसको कुछ भिक्षु तो कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन क्या सभी लोग कंट्रोल कर सकते हैं? उन पर अगर कोई बाहरी अटैक करता है, भिक्षु अगर नहीं अटैक किया, कोई बाहरी अटैक करता है, उनके खाने पीने का प्रबंध या उनके बाहर रहने का प्रबंध, जहाँ पे कोई पुरुष नहीं रह रहा हो, औरतें रह रही हों, उसका कौन देख रेख करेगा? आज तो चलिए, आज तो पुलिस है, कहीं भी अगर हॉस्टल वगैरह खुल गया तो वहां पे कोई रह रहा है, पुलिस चक्कर लगाती है, देखती है, तो सिक्योरिटी रहती है। उस समय तो कोई सिक्योरिटी व्यवस्था नहीं थी। वहां पे अगर कोई दस्यु या डाकू या कोई विचित्र वो वाले अगर अटैक करते हैं, देन फिर वो कैसे डिफेंड करते हैं? ये सारी प्रॉब्लम थी। फिर उन्होंने ये तय किया कि अच्छा इनको रख सकते हैं, लेकिन हमें कुछ नियम भी बनाने होंगे ताकि ये भी सेफ रहें। तो उस नियमों में उन्होंने दस नियम बनाए थे भिक्षुणियों के लिए, जिसमें महिल, उन महिलाओं की भी जो हेड थी वो एक महिला ही थी। और वो नियम इसलिए बने थे ताकि सिक्योरिटी के हिसाब से, जैसे आज आज के भी डेट में मैं आपको बता रहा हूँ, आप आईआईटी दिल्ली में भी चले जाइए, आप आईआईटी मुंबई में भी चले जाइए, जो लड़कियों के हॉस्टल होते हैं उनके नियम थोड़े से कड़े होते हैं जो लड़कों के हॉस्टल होते हैं उनसे। लड़कियों को अभी भी आप ये तो चलिए ये इंडियन इंस्टीट्यूट हो गया, थोड़ा सा आप स्टेट लेवल पे जाइए या प्राइवेट कॉलेज में, वहां पे तो और ज्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं लड़कियों के लिए रूल। क्यों होते हैं? इसलिए नहीं होते कि लड़कियों को दबाया जा रहा है, इसलिए होते हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए कि वो रात में अगर शाम को आठ बजे नौ बजे तक हॉस्टल में चली आए, लड़का तो बारह एक बजे भी फिल्म देखकर आ सकता है हॉस्टल में, लेकिन लड़कियों को थोड़ा प्रयास किया जाता है समय से चली आए, तो ये जानबूझकर उनके लिए स्ट्रिक्ट बनाया जाता है। बेसिकली ये चिंता रहती है सिक्योरिटी की। तो वो जो सर्कमस्टांसेस है उसको हम न समझ के अगर कोई ये क्लेम कर रहा है कि उन्होंने भिक्षुणियों के लिए ज्यादा नियम बना दिए, तो फिर ये भी देखना पड़ेगा कि उन्होंने बौद्ध भिक्षुओं के लिए और ज्यादा कड़क नियम बनाए हैं। वो तो पहले शामिल करने को तैयार नहीं थे जो उस समय की सिचुएशन थी, फिर भी उन्होंने शामिल किया। लेकिन आज से 2600 साल पहले हमें कंपेयर भी करना होगा, हम आज की डेट में नहीं कंपेयर कर सकते, हमें 2600 साल पहले की सिचुएशन देखनी होगी। क्या उस समय 2600 साल पहले अन्य दुनिया के लोगों ने इतना हक दिया था महिलाओं को, या वो पहले व्यक्ति थे बुद्ध? ये देखना होगा। अगर भारत में लोग कहते हैं कि बुद्ध के पैरेलल में और भी कुछ था, क्या उन लोगों ने इतना हक महिलाओं को दिया था? नहीं दिया था। पहली बार बुद्ध ने हक दिया महिलाओं को, और महिलाओं के अलग महाविहार बने हैं। उसी के कारण से महिलाओं की जो है चीज़ें भी आगे बढ़ी। इवन ये भी प्रसंग आता है इसमें कि आम्रपाली जो कि एक नर्तकी थी, उस नर्तकी को ये भी प्रसंग आता है कि जब कोढ़ या किसी चीज़ से हो गया था तो उसको शहर से बाहर फेंक दिया गया था, उसको लोग अछूत मान के छोड़ दिए थे किसी बीमारी के कारण, तो उसको भी उन्होंने इलाज वगैरह किया था। वैसे लोगों पर अगर ये आरोप लगाया जा रहा है कि ये महिलाओं को खराब कहते हैं या ये कहते हैं, तो हमें सारे पर्सपेक्टिव को देखना होगा कि उनका पर्पस क्या है कहने का। जैसे हम इस्लाम से ही एग्जाम्पल एक ले लेते हैं, इस्लाम तो बुद्ध मार्ग के 1000 इयर्स के बाद आया है, तब भी क्या मुहम्मद ने महिलाओं को जितना बुद्ध ने रहने की छूट दी, क्या इतनी छूट इनने दिया?
हुँ, हुँ।
इनने तो बुर्का पहनवा दिया, लेकिन उनके जो बौद्ध मार्ग की लड़कियां हैं वो तो बाहर विदेशों में जा रही थी। जो सम्राट अशोक की बेटी थी संघमित्ता, वो तो श्रीलंका जा रही है बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। वहां पे तो उनको नहीं कहा जा रहा है कि भाई महिला हो तुम्हें घर से बाहर निकलने का अधिकार नहीं है, जबकि ब्राह्मणिकल सिस्टम में समुद्र पार पर भी रोक है, शूद्रों पर तो रोक ही रोक है, मनुस्मृति तो पूरा महिलाओं की शिक्षा पर रोक है।
हुँ, हुँ।
यहाँ पे तो महिला पढ़ लिख कर विदेशों में प्रचार करने के लिए जा रही है। तो अगर कोई इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ के या आलोचना के क्रिटिसाइज के पक्ष से अगर ये बात कह रहा है कि महिलाओं को बुद्ध मार्ग में अधिकार नहीं दिया, तो चलिए ठीक है, उनका पॉइंट सही है, वो शायद 21वीं सदी से तुलना कर रहे हैं। लेकिन मुझसे अगर कोई ये प्रश्न पूछता है तो मैं उस 2600 साल पहले के जितने चीज एग्जिस्ट कर रही थी उसमें मैं देखूंगा तो वो शायद सबसे ज्यादा उस समय के रेशनल सोच वाले व्यक्ति थे बुद्ध, और सबसे ज्यादा महिलाओं को अन्य लोगों की तुलना में अधिकार देने वाले व्यक्ति थे। जी।
तो अ, फिर फिर एक एक बात इस पे आती है कि आपकी नज़र में बुद्ध क्या है? बुद्ध एक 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 महान व्यक्ति हैं। बुद्ध ने खुद को भी कभी भगवान नहीं कहा, तो भगवान तो ख़ैर अपन हटा ही देते हैं। क्या आपकी नज़र में बुद्ध एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने जो कुछ करा, जो कुछ कहा, सब सही है, उन्होंने कभी कुछ गलत, कभी कुछ मतलब मतलब उनको आप आप कहाँ ठहराएँगे? एक महापुरुष ठहराएँगे, भगवान के समक्ष समकक्ष खड़ा करेंगे उनको मतलब आपकी उनके एक एक
जी, आपने जो प्रश्न किया ना पहला वाला कि बुद्ध को भगवान नहीं कहेंगे। जी, एक्चुअली बुद्ध को भगवान ही कहते हैं।
हाँ।
बुद्ध को भगवान ही कहा जाता है। जो लोगों को पाली साहित्य के बारे में नहीं पता है या पाली लैंग्वेज नहीं पता है, वो लोग थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि वो सोर्स हमेशा ही संस्कृत ग्रंथ जो ब्राह्मणिकल सोर्स है उससे उठाते हैं। अब जो भगवान का आप अर्थ समझ रहे हैं, आपने कह भी दिया कि मैं भगवान नहीं कहेंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगा कि भगवान का मतलब ईश्वर गॉड होता है। लेकिन पाली साहित्य में जो भगवा है उसका मतलब ये नहीं है। मैंने इस पर कई सारी वीडियो बनाई है, शायद आपने नहीं देखी होगी, मिस कर गए होंगे। देखिए, पाली में भगवा का मतलब वैसा इंसान, परफेक्ट मैन, एग्जैक्टली जो परफेक्ट मैन है, जो इन मोह द्वेष ये सारी चीजों से, तृष्णा इन चीजों से विमुक्त हो चुका है, उसको हम कहते हैं कि ये भगवा है, यानी भगवान है, उसको भगवा कहते हैं।
जी, जी, जी।
लेकिन जब संस्कृत में आप भगवान का मतलब परलौकिक हो जाता है, कोई ईश्वर हो जाता है।
जी, जी। मैं मैं एक 1 मिनट का स्टॉप लगाऊँ कि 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 मेरा संबंध भी अ, मैं मैं बता दूँ मैं मैं एक ज जैन हूँ, मतलब पैदा मैं एक जैन घर में हुआ हूँ, तो हमारे यहाँ भी जो अरिहंत हैं, उसको उसको आप अ, क्योंकि हिंदुइज़्म में कोई और डेफिनिशन नहीं मिलती, जैन जैन अ अ, तीर्थंकरों को भी भगवान माना जाता है।
जी। हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। उसमें भगवान भगवान ही कहा जाता है।
हम हाँ, जबकि वो जबकि भगवान नहीं है।
पाली साहित्य में भगवान ही कहा जाता है। हाँ, हाँ।
हाँ, ज- जबकि आप उसको अ, उस डेफिनिशन से देखेंगे तो वो भी अपने आप को भगवान नहीं कहते क्योंकि भगवान तो वो होता है जो जो कुछ भी कर सकता है, जिसने दुनिया बनाई, जो जो हर चीज़ कर सकता है वो भगवान
जी। नहीं, वो ये तो बाद में डेफिनिशन दिया गया है ना, ये डेफिनिशन तो बाद में दिया गया है।
जी, जी। हाँ।
पाली जो इनिशियल डेफिनिशन है उसके अनुसार तो परफेक्ट मैन को कहा जाता है।
बिल्कुल, जैसे जैनियों में जिन कहा गया है या ज- या जिनेन्द्र कहा गया है, जिन्होंने इंद्रियों को जीत लिया, जिन्होंने कि क्रोध, मान, माया, लोभ, कषाय इनको जीत लिया, तो वो वो मैं समझ गया आपकी बात।
हाँ, हाँ। जिन। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।